अक्टर इर्फान खान से जुड़ी बड़ी खबर इर्फान खान की अचानक तबियत बिगरी, ICU में है अड्मिट खबर है कि इर्फान खान की सेहत बिगरने से उन्हें अस्पताल में भरती किया गया है इरफान खान मुंबई में है और वोकीला बेन अस्पताल के ICU में भरती है हाला कि अब यह पता नहीं चल पाया है क्योंने किस बिमारी के चलते अस्पताल में भरती किया गया है दू साल पहले मार्स 2018 में इरफान खान को अपनी बिमारी का पता चला था उन्होंने खुद अपने फैंस को ये शौकिंग खबर दी थी उन्होंने ट्वीट कर अपनी बिमारी का खुलासा किया था लंबे समय तक इस बिमारी से लडने के बाद इर्फान खान ठीक होकर वापस बॉलिवोड में लोटे पिछले साल सितंबर 2019 में वो भारत वापस लोटे वापस लोटने के बाद उन्होंने फिल्म अंग्रेजी मीडियम की शूटिंग शुरू की उनकी हालिया रिलीज अंग्रेजी मीडियम थी बिमारी के बाद ये उनकी पहली फिल्म थी जब इर्फान खान ने अपने बिमारी के बारे में दुनिया को बताया था तब उन्होंने फैंस को ये मेसेज दिया था जिन्दगी में अचानक कुछ ऐसा हो जाता है जो आपको आगे लेकर जाती है मेरी जिन्दगी के पिछले कुछ दिन ऐसे ही रहे है मुझे नियूरो एंडोक्राइन ट्यूमर नामक बिमारी हुई है लेकिन मेरे आसपास मौजूर लोगों के प्यार और ताकत ने मुझ में उम्मीद जगाई है इसके इलाज के लिए मैं विदेश जा रहा हूँ मेरे सभी से प्रातना है कि वो मेरे लिए दुआये करते रहे मेरे बिमारी को लेकर नियूरो की जो अफवा फैलाई जा रही है इसके लिए मैं बता दू कि नियूरो हमेशा ब्रेन के लिए नहीं होता जिन लोगोंने मेरे बयान का इंतजार किया मुझे उम्मीद है कि मैं फिर से और स्टूरी लेकर वापस आऊंगा हाल ही मैं इर्फान खान की मा सहीदा बेगम का निधन हो गया था लेकिन लोगडाउन के चलते पो उनके जनाजे में शामिल नहीं हो पाए थे फिलाल इर्फान खान आईसियू में एडमिट है और हम उम्मीद करते हैं कि वो जल से जल ठीक हो जाए